अब हालात ये हो गए हैं कि पीएम, सीएम, एमएलए, एमपी सबसे ज़्यादा इन पर खतरा मंडराने लगा है। सोचिए, गुजरात के एक जज ने एक फैसला दिया और दो साल की सजा हो गई और राहुल गांधी की सदस्यता खत्म। अच्छा, आप कल्पना कीजिए, कई राज्यों में CONGRESS की सरकार है, मैं हिंट नहीं दे रहा हूं, बता रहा हूं। एक लोअर कोर्ट के जज जज मैनेज करना कोई बड़ी बात तो नहीं है। प्रधानमंत्री को दो साल की सजा सुनवा दी जाए किसी मामले पर, फास्ट ट्रैक कोर्ट है, मान लीजिए कल कोई बयान पर एक एफआईआर दर्ज करे, लोअर कोर्ट के एक जज से फैसला दिलवा दे, प्रधानमंत्री की सदस्यता गई, प्रधानमंत्री गए, एमएलए एमपी गए। सोचिए, इसे बनाना रिपब्लिक कहा जाता है। सोचिए 2013 में सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया, इसी तरह का आदेश आया था। उसके बाद इस बात को राहुल गांधी की सरकार थी, यूपीए टू की सरकार थी, और इसका, इसके खिलाफ एक अध्यादेश आ रहा था। आप सोचिए, जो लोग इस बात को नहीं समझ रहे हैं, आप सोचिए, इसका मतलब ये नहीं कि राज्य सरकार को मैं आइडिया दे रहा हूं। छोटी कोर्ट से सजा होने भर से सदस्यता छीन लेने का सुप्रीम कोर्ट की लिली थॉमस केस का फैसला न्याय प्रक्रिया का मजाक है, तब जबकि मामला अपील में जाने वाला हो, हो या जा चुका है। राज्य सरकारें चाहे तो पूरी संसद की सदस्यता रद्द करा दे, निचली अदालतें उनके पास है। आप सोचिए, दिलीप मंडल कह रहे हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि मैं हिंट दे रहा हूं। ये कितना बड़ा मतलब लूप होल्स है। भारत में अट्ठारह हजार से ज्यादा कोर्ट हैं। मान लीजिए कोई मुख्यमंत्री एक कोर्ट मैनेज, मतलब किसी कोर्ट से, मान लीजिए जो विपक्षी सरकार है और वो BJP के 50 सांसद को दोषी ठहरा दे, एक आदमी जाए एफआईआर दर्ज करा दे। राहुल गांधी ने जिस आदमी को गाली दी थी उसको तो नहीं, लालू यादव को सिर्फ बर्बाद करने के लिए ये सारे फरेबी झूठे, ये मैं बार बार कह रहा हूं ना, ये CONGRESS का पाप है। सोचिए किस तरह से अट्ठारह हजार अदालतें हैं, CONGRESS का नेता कल प्रधानमंत्री के नाम से एक केस दर्ज करा दे, एक लोअर कोर्ट का जज फैसला दे दे कि तीन साल की सजा, न कोर्ट न सुनवाई, न हाई कोर्ट न सुप्रीम कोर्ट, उनकी सदस्यता चली जाएगी, प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ेगा। हर मुख्यमंत्री के साथ ये हो सकता है। ये कितना खतरनाक है सोचिए आप। ऐसे दौर में जब लोग मुंह फुलाने पर एफआईआर दर्ज करा रहे हैं, पुलिसिया तांडव चल रहा है, हर सरकार जहां जिसकी सरकार है वो एफआईआर। पंजाब में पंजाब पुलिस आ गई, किसके यहां? कुमार विश्वास के यहां, मेरे कलीग ने बताया।
तो जहां जिसकी, अभी देखिए वो कई पत्रकारों के यहां छत्तीसगढ़ पुलिस आ गई थी। तो ये जो ट्रेंड चला है पुलिसिया ट्रेंड, आप बताइए कि कोई भी आदमी कोर्ट जाकर इस तरह का फैसला लिख, कल किसी के किसी सीएम, पीएम, सांसद, एमपी, एमएलए के खिलाफ, सोचिए इसके पहला शिकार कोई BAHUJAN हुआ था। अब तक लगभग 8-10 लोग जो इसके शिकार हुए हैं उसमें एससी, एसटी, ओबीसी और मुसलमान हैं। पहली बार राहुल गांधी शिकार हुए हैं तो पेट में दर्द हो रहा है। मैं सोचिए कितना बड़ा लूपहोल्स है, इसकी गंभीरता समझिए। इसलिए मैं कह रहा हूं दिलीप मंडल का जो सोचने का नजरिया है ना, वो इस देश में शायद ही किसी पत्रकार के पास है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि इस देश का सबसे बड़ा, सबसे तेज तरार और सबसे ज्यादा सवाल पूछने वाला कोई पत्रकार है और न्यूट्रल, ईमानदार, संवैधानिक कोई पत्रकार है तो वो दिलीप मंडल है। 18,000 कोर्ट हैं, 5 कोर्ट से आप अपने 25 प्रतिद्वंदी के खिलाफ फैसले दिलवा लीजिए, अगला चुनाव गया। और नियम क्या है, 2 साल की सजा हो गई तो सदस्यता रद्द और 6 साल चुनाव नहीं लड़ सकते, मतलब आपका पॉलिटिकल कैरियर स्वाहा, डेड। लालू जी के साथ यही हुआ। अब इसके चपेट में कोई भी आ सकता है। आप सोचिए, तेजस्वी यादव की सरकार है बिहार में, वो चाहे तो 10 20 50 लोगों को सजा दिलवा दें। छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश में सरकार है, वो चाहे तो 10-20 लोगों को सजा दिलवा दे, सड़ते रहिए जेल में। कायदा ये कहता था कि मान लीजिए, मैं लोअर कोर्ट को बिकाऊ नहीं कह रहा हूं, मान लीजिए लोअर कोर्ट से फैसला हो, वो फैसला हाई कोर्ट जाएगा, सुप्रीम कोर्ट जाएगा, सुप्रीम कोर्ट में री अपील के भी चांसेज हैं। बाबा साहब ने बहुत सोच समझकर चेक एंड बैलेंस बनाया था, लेकिन आप बना दीजिए बनाना रिपब्लिक। इसीलिए लालू यादव को फंसाने के लिए जो कानून बनाया गया, देर सवेर सब उसकी चपेट में आएंगे। इसलिए इस देश में चेक एंड बैलेंस जरूरी है। और आप सब जानते हैं जुडिशियरी में कौन लोग बैठे हुए हैं, किस तरह का मनुवाद है, किस तरह का जातिवाद है, कौन नहीं जानता है। इस देश में दिलीप मंडल ने एक दिन सर्वे किया था कि खासकर गरीब S C, S T, OBC, middle class, अमीर आदमी, अच्छा इस देश का, भारत का नागरिक सबसे ज्यादा गरीब कहाँ हो जाता है, कर्जा कहाँ लेना पड़ता है, जमीन कहाँ बेचनी पड़ती है, कोर्ट में या अस्पताल में। तो सोचिए किस तरह के ये फैसले आए थे और लालू यादव इसके शिकार हुए और अब इस तरह के हालात हो गए हैं। अब तो कोई भी किसी को सजा करवा सकता है और लोग देखते रह जाएंगे। क्या मैं गलत कह रहा हूं? दिलीप मंडल की लाइन है ये, सोचिए। कोई भी सरकार किसी भी प्रधानमंत्री, सीएम, एमपी, विधायक को जिससे बात नहीं बन रही है, भैया इनको 2 साल की सजा करा दो। क्या हम एफआईआर दौर में जा रहे हैं? क्या हम बनाना रिपब्लिक बनाना चाहते हैं? क्या हम मोनोपोली के दौर में जा रहे हैं? ये सबसे बड़ा सवाल है। और इसका सबसे बड़ा जो दोष है वो राहुल गांधी के सिर पर है।
मनमोहन सिंह की सरकार ये बात जानती थी, वो अध्यादेश ला रहे थे, लेकिन यही राहुल गांधी यंगरी मैन होकर के इन्होंने बिल फाड़ दिया, अध्यादेश फाड़ दिया और अब आ गए उसकी चपेट में। और कल कौन इसकी चपेट में आएगा? कल modi जी चपेट में आ सकते हैं भाई साहब। आप जिस भी पार्टी के समर्थक हैं, आपका नेता कल इसके चपेट में आ सकता है। जो लोग लालू यादव को लेकर ताली बजा रहे थे, कल उनका नेता चपेट में आ सकता है, क्योंकि सरकार तो किसी की भी आ सकती है। दूसरी बड़ी खबर है, सोचिए ये एबीपी न्यूज, तमाम मीडिया का अब चरित्र सामने आ गया है। दिलीप मंडल इसीलिए कहते हैं, कल जो सवाल पूछा जा रहा था राहुल गांधी से, अब इस देश की मीडिया पर भरोसा मत कीजिए। ये जो गोदी मीडिया, गोदी मीडिया जो कहावत लाया गया है ना, इसलिए कि जातिवाद छुप जाए। इस देश में कल जो सुमित ने कहा बहुत अच्छा कहा, इस देश में आज देश की दुर्दशा के लिए अगर मीडिया जिम्मेदार है तो वो जातिवादी मीडिया है, मनुवादी। अभी से तमाम चैनल कह रहे हैं सर्वे होता है। भैया इस सर्वे कौन करता है, कैसे होता है? मैंने अभी एक गुजरात के टेलीविजन का सर्वे देखा, पचासी परसेंट लोग कह रहे थे बैलेट पेपर से चुनाव हो। अभी से ये लोग यूपी में BJP को 80 सीट्स में से 70 दे रहे हैं, CONGRESS को भी दे रहे हैं। तो सोचिए मीडिया जो है ऐसा है जो दोषी को निर्दोष और निर्दोष को दोषी साबित कर दे, इसलिए सावधान रहिए। और इन टीवी अखबार वालों पर तो बिल्कुल भरोसा मत कीजिए, अगर वहां डाइवर्सिटी नहीं है तो। हर टीवी अखबार को, हर पत्रकार को जाति के एंगल से देखिए, आपको दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। हम लोग को भी जाति के एंगल से देखिए, हम लोग BAHUJAN हैं, पचासी परसेंट लोगों की बात करते हैं, संविधान की बात करते हैं, हम जातिवाद के खिलाफ बात करते हैं, हम किसी जाति धर्म के खिलाफ नहीं है, हम जातिवाद के खिलाफ है, धार्मिक कर्मकांड के खिलाफ है, कट्टरता के खिलाफ है, जो लोग संविधान के खिलाफ है हम उनके खिलाफ है। सोचिए लालू यादव ने संवैधानिक अधिकार गलत, उनको सजा हुई, सब जानते हैं वो पॉलिटिकल वेंडेटा, उसके बाद ही उन्होंने सजा भोगी। BAHUJAN समाज का आदमी कभी धरना प्रदर्शन करता है, जो उस पर एफआईआर हो गई जेल जाता है, कानूनी प्रक्रिया को सहता है। कौन लोग यात्रा निकालते हैं, कौन लोग विरोध? आप सोचिए CONGRESS वाले, मैं फिर कह रहा हूं जो हो रहा है वो सब CONGRESS के राहुल गांधी का सबसे बड़ा अपराध है। और आज जो लोग खुश हो रहे हैं, कल उनके नेता के साथ भी ये हो सकता है। इसलिए आदेश इस कानून को इस पर विचार होना चाहिए। और दूसरी बड़ी बात है, मीडिया पर बिल्कुल भरोसा मत कीजिए। ये मीडिया, दीपक चौरसिया बिल्कुल ठीक कहते हैं, जिसकी सरकार उसकी मीडिया, और इसकी वजह है मीडिया में डाइवर्सिटी नहीं है, जातिवाद है। जब तक S C S T O B C के लोग मीडिया में नहीं आएंगे तब तक भारत की मीडिया ईमानदार, न्यूट्रल नहीं बन पाएगी। वो बायस्ड है जाति को लेकर और धर्म को लेकर। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए और इस मीडिया की खबरों को बॉयकॉट कीजिए। ये मीडिया इस देश के डेमोक्रेसी, संविधान, न्यायिक व्यवस्था के खिलाफ है।
आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।